Hi everyone, I hope you guys are doing well and life में जो भी डिसीजन ले रहे हो दिमाग से ले रहे हो। तो आज का जो टॉपिक है वो अभी के टाइम एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, General Science। एंड इसका जो सबसे बड़ा कंफ्यूजन है ना, ये दो बुक, कौन से बुक से General Science पढ़ना चाहिए। इस बुक में भी General Science रहता है एंड इस बुक में भी। तो इसको आज हम डिस्कस करेंगे किसको कौन सा बुक पढ़ना चाहिए एंड आखिर में मेरा सजेशन दूंगा इस बुक को कैसे पढ़ना चाहिए। तो ये एक कॉमन प्रॉब्लम है मैक्सिमम एस्पिरेंट में, जो एस्पिरेंट नए हैं मतलब नया प्रिपरेशन शुरू किया है उनमें भी, एंड जो एस्पिरेंट पुराने हैं मतलब प्रिपरेशन के मिडिल में उनमें भी, कि कौन सा बुक पढ़ना ज़्यादा बेनिफिशियल है, ये स्टैंडर्ड वाला या इंटीग्रेटेड वाला। तो इस वीडियो में आपके लिए बहुत सारा सजेशन है, वीडियो पे बने रहिए। एंड अगर आपका कुछ करियर से रिलेटेड कंफ्यूजन है या कुछ एग्जाम से रिलेटेड कंफ्यूजन है तो आप मुझे बेझिझक इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। अगर उस टॉपिक से रिलेटेड मुझे कुछ आइडिया होगा या मेरे आपके लिए कुछ मेरे सजेशन रहेगा तो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर कर दूंगा। बट कभी-कभी रिप्लाई देने में थोड़ा बहुत लेट हो जाता है तो प्लीज़ डोंट माइंड। तो चलिए हमारा आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला चीज़, इस बुक को किसको पढ़ना चाहिए, किस एस्पिरेंट को पढ़ना चाहिए। देखिए, जो एस्पिरेंट अभी प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, उनके एग्जाम में अभी भी एक दो साल बाकी है टारगेटेड एग्जाम में, तो उन लोगों को ना बेस से शुरू करना चाहिए। ये बुक बेसिक टू एडवांस जाने के लिए एकदम बेस्ट बुक है। आपका साइंस में बहुत ही ज़्यादा डेप्थ आ जाएगा। एंड ये ना अगर एग्जाम में टफ क्वेश्चन आता है तो बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो इस बुक को मैं हाईली रिकमेंड करूंगा आप लोगों के लिए, जो लोगों का एग्जाम देने में अभी एक साल या दो साल है आपका टारगेटेड एग्जाम, तो वो लोग ये बुक पढ़ सकते हैं। एंड कैसे पढ़ना है वो वीडियो के आखिर में मैं बताऊंगा इस बुक को कैसे पढ़ना है। अच्छा, अब जिन लोगों का एग्जाम नज़दीक है, उनको जल्दी जल्दी सिलेबस कंप्लीट करके एग्जाम देना है, तो उन लोगों को बोलूंगा ये बुक पढ़ो। इस बुक से General Science का सिलेबस कंप्लीट करो, उसके बाद क्वेश्चन में अच्छे तरीके से करो, देन टेस्ट सीरीज दो। मान लो अगर आपका टेस्ट सीरीज अच्छा नहीं हो रहा है, ज़्यादा गलत हो रहा है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये इस बुक से पढ़ो साइंस, क्योंकि इस बुक में ना बेसिक टू एडवांस बहुत ही अच्छे तरीके से दिया है, आप डेप्थ में जाके पढ़ सकते हो। बट अगर आपका टेस्ट सीरीज बहुत अच्छा हो रहा है, साइंस में गलती नहीं हो रहा है, तो ये बुक सही है और इस बुक को पढ़ने का कोई जरूरत नहीं। तो अब कैंडिडेट्स को और दो कैटेगरी में डिवाइड करता हूँ, science background and non science background. देखिए, जो साइंस बैकग्राउंड से उन लोगों का साइंस बहुत ही अच्छा होता है, वो लोग फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये सब पढ़ते हुए आए, तो उनका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी वीक नहीं होना चाहिए, तो वो इस इंटीग्रेटेड बुक से पढ़ सकते हैं। एंड इस बुक से जल्दी से जल्दी सिलेबस कंप्लीट करके जल्दी जल्दी question bank and test series पकड़ सकते हैं, तो उनके लिए ये बुक सही रहेगा। बट अगर कोई मेरे जैसा स्टूडेंट है, मतलब मैं तो साइंस बैकग्राउंड से ही था, बट मेरा बायोलॉजी बहुत ही ज़्यादा वीक था, तो मैंने क्या किया, बायोलॉजी मैंने इस बुक से पढ़ा, क्योंकि बायोलॉजी में मुझे डेप्थ बनाना था, तो इस बुक से किया एंड नोट्स बनाया है, क्योंकि बायोलॉजी में ना नोट्स, बायोलॉजी में नहीं जो सब्जेक्ट आपका वीक है उसमें नोट्स बनाना बहुत ही ज़रूरी है। तो अगर मेरे जैसा कोई ऐसा स्टूडेंट है तो उनको मैं हाईली रिकमेंड करूंगा आपका weak subject always dedicated book से पढ़िए, तो आपका बेस स्ट्रांग होगा। अब जो स्टूडेंट नॉन साइंस बैकग्राउंड से उनको मैं रिकमेंड करूंगा आप डेडिकेटेड बुक से पढ़िए, क्योंकि आपका साइंस का, आप लोगों का कुछ माइंड मत कीजिए, आप लोगों का इलेवन ट्वेल्व में साइंस नहीं पढ़े तो आपका साइंस बहुत ही पीछे चल गया है। तो इसलिए आपको हाईली रिकमेंड है डेडिकेटेड बुक से पढ़िए, आपका बहुत ही ज़्यादा डेप्थ अच्छा होगा, तो आप हर एक क्वेश्चन कर पाओगे। अगर टफ क्वेश्चन भी आ गया तो वो भी आप कर पाओगे। तो हाईली रिकमेंड है डेडिकेटेड बुक से करिए। अभी जैसा कंपटीशन हो रहा है ना, बहुत ही ज़्यादा हाई कंपटीशन हो रहा है, कट ऑफ तो देख ही रहे हो आप कितना ज़्यादा बढ़ रहा है, तो बेस्ट तरीके से प्रिपरेशन लेना होगा। तो इसीलिए आपको अगर आपका पास टाइम है तो ज़रूर डेडिकेटेड बुक से पढ़िए। अच्छा, General Science इस बुक से कैसे पढ़ना है उसके लिए मेरा एक सजेशन है, तो चलिए मैं बुक दिखा के आपको समझाता हूँ। एंड आपको सिलेबस कंप्लीट करके ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट देना है। तो मॉक टेस्ट के लिए वन ऑफ द बेस्ट है टेक्स्ट बुक। यहाँ पर आपको लगभग सारे एग्जाम का मॉक मिल जाएगा, आपको SSC के सारे मिल जाएंगे, रेलवे के सारे मॉक मिल जाएंगे, इवन स्टेट एग्जाम भी आपको मिल जाएगा। एंड सेक्शन वाइज मॉक मिलेगा, टॉपिक वाइज मॉक मिलेगा, हर एक वैरायटी का मिलेगा। बस हमको इनका पास लेना है। आप ईयरली पास भी ले सकते हो, टू ईयरली पास भी ले सकते हो। ईयरली पास पड़ता है 299 का एंड टू ईयरली पास पड़ता है 399 का। बट अगर आप मेरा प्रोमो कोड SELF10 यूज करोगे तो आपको 299 का पास पड़ेगा 270 में एंड 399 का पास पड़ेगा 360 में। तो शुरू करते हैं फिजिक्स से। फिजिक्स में ये चार जो टॉपिक है, general physics, sound, thermal physics and light, ये बहुत ही अच्छे तरीके से करना है। ये टोटल 73 पेजेस है। वही सेम जैसे मैंने लूसेंट का बोला था पेज काउंट करके पढ़ना, तो ये 73 पेज, तो पर क्लास में आप मैक्सिमम 8 पेजेस तक पढ़ सकते हो General Science में। एक्चुअली ये मेरा आइडिया है, मेरा जितना नॉलेज है उस हिसाब से बोल रहा हूँ। तो उस हिसाब से टोटल 73 पेजेस अराउंड आपको 9 टू 10 डेज लगेगा। एक्चुअली ये चार टॉपिक से मैक्सिमम क्वेश्चन आता है फिजिक्स में। Electricity, magnetism, modern physics, electronics, ये सब में भी आता है, लेकिन उतना नहीं आता जितना इसमें इनमें से आता है। तो इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से करना। इस टॉपिक को एक एक टॉपिक करें, उसके बाद उसको क्वेश्चन बैंक से उसका क्वेश्चन कर लीजिए, तो वो टॉपिक आपके दिमाग में और भी अच्छे से बस जाएगा। अच्छा, अब मान लीजिए आप फिजिक्स हर एक क्लास में 8 पेजेस करके पढ़ रहे हो। 8 पेजेस मतलब एकदम 8 पेजेस ऐसा नहीं पढ़ना। देखिए 8 पेज तक कोई टॉपिक खत्म हो रहा है तो यहाँ पर 8 पेज तक कोई टॉपिक खत्म नहीं हो रहा है, तो कोई एक टॉपिक खत्म कर लीजिए, तो यहाँ तक खत्म कर लीजिए, इतना दूर तक, ये 9 पेज के इतना तक कोई एक टॉपिक पूरा खत्म कीजिए। 8 पेज यहाँ तक हो रहा है उसका मतलब यहाँ तक ही पढ़ेंगे, ऐसा मत कीजिए। एंड तो ऐसे करके टाइम देके पढ़िए। अगर आपका फिजिक्स वीक है तो यूट्यूब से पढ़िए कोई टॉपिक को, उसके बाद फिर से ये उस बुक से पढ़िए, तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। अगर क्वेश्चन हार्ड भी आएगा तो भी आपको दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिज्म, इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत ही वास्ट करके दिया हुआ है, General science में SSC एंड railway में इतना डीपली नहीं लगता है, तो आप इस टॉपिक को वो इंटीग्रेटेड वाले बुक से पढ़ सकते हो, बट इस लाइट पोर्शन तक आपको इस बुक से पढ़ना है। ये बहुत ही हेल्पफुल है, बहुत ही हेल्पफुल है। कंप्यूटर एप्लीकेशन कोई कोई एग्जाम में रहता है, तो आप कंप्यूटर एप्लीकेशन इस बुक से पढ़ सकते हो। इसमें से एक छोटा पार्ट दिया, इस बुक में छोटा सा पार्ट एक कंप्यूटर एप्लीकेशन का दिया हुआ है, इस बुक से पढ़ सकते हो, इसका क्वेश्चन आंसर भी कर सकते हो। ये जो नोट देख रहे हो आप, ये क्वेश्चन आंसर है, एमसीक्यू क्वेश्चन। इसको मैंने एमसी, एमसीक्यू बुक से करा था, लेकिन मुझे बुक में नहीं मिल रहा था, तो इसीलिए मैंने बुक में नोट कर लिया। तो ऐसा आपको बहुत, आ, बहुत किसी सब्जेक्ट में मेरा बुक में मिल जाएगा, तो ऐसे आप भी कर सकते हो, ये बहुत हेल्पफुल है। अब आते हैं केमिस्ट्री पर। देखिए केमिस्ट्री पर भी आपको ऐसा मिल जाएगा नोट। ऐसा नोट कराना हेल्पफुल है, जब आप रिवीजन करोगे तो ये सब पॉइंट भी आपको याद हो जाएगा। केमिस्ट्री आपको यहाँ से पूरा पढ़ना है, यहाँ पर जितना केमिस्ट्री का दिया हुआ है ना सब इंपॉर्टेंट है। तो इस बुक से आपको अगर केमिस्ट्री पढ़ रहे हो तो पूरा पढ़िए, बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर केमिस्ट्री दिया हुआ है। और ये जो आखिर में है ना, आखिर में ये सब बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ना है केमिस्ट्री के। आपको फिजिक्स के आखिर में भी मिल जाएगा ऐसे, देखिए ये सब, ये सब बहुत ही अच्छे तरीके से आपको पढ़ना है। एंड केमिस्ट्री में भी सेम वही पेज गिन लो कितना पेजेस है, तो यहाँ से, अ, 174 से 254 तक है, तो पेज गिन लो कितना पेजेस है, उसको आप, अ, कितना डेली पेज, अ, डेली क्लास में कितना पढ़ सकते हो। तो अगर आप 8, अ, पेजेस पढ़ सकते हो तो उससे टोटल पेज को डिवाइड कर लो, तो उतना क्लास आपको लगेगा, उस हिसाब से अपना रूटीन सजा लो, ऐसे करके पढ़ो। And always important point highlight करो। आप पेंसिल से भी हाईलाइट कर सकते हो, हाईलाइनर से भी कर सकते हो। मैंने हाईलाइनर से किया, ये थोड़ा आई कैचिंग होता है, जल्दी जल्दी आंख में सेट हो जाता है, इसीलिए। एंड आप लोगों को बार बार बोल रहा हूँ, ये कभी भी मत स्किप करना, ये सब पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पूरा पार्ट, ये सब जितना रहता है आखिर में सब्जेक्ट के, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। एंड क्वेश्चन, यहाँ पर भी क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है एमसीक्यू, तो आप यहाँ से भी कर सकते हो। और यहाँ से करने के टाइम वही जो हो रहा है राइट, जो नहीं हो रहा है फर्स्ट टाइम पे सर्कल कर दो, ऐसे करके करोगे नेक्स्ट टाइम ये सर्कल वाला सिर्फ करो। अगर सर्कल वाला हो जा रहा है तो सर्कल उठा के राइट मार दो, ऐसे करके करो, इंप्रूवमेंट आएगा ऐसे ही। अच्छा, अब बायोलॉजी, बायोलॉजी इस बुक से पढ़ रहे हो, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर बायोलॉजी दिया हुआ है। तो आपको पेज गिन लेना है कितना पेज, लगभग 110 प्लस पेजेस है यहाँ पर। तो अगर आप डेली 8 पेजेस करके पढ़ रहे हो, देखिए 8 पेजेस एक कॉमन होता है, तो डेली अगर 3 घंटा करके दे रहे हो तो 8 पेजेस इनफ है अच्छे तरीके से पढ़ने के लिए। तो इसको डिवाइड कर लो टोटल 8 पेज और टोटल कितना पेज है उससे डिवाइड कर लो, तो जितना दिन लगेगा आपको, जितना क्लास लगेगा उतने क्लास में ये बायोलॉजी पढ़ लो। एंड ये जो आखिर का जो पार्ट है इसको ऑलवेज जो इंटीग्रेटेड बुक से पढ़ रहा है उसको भी ये जो लास्ट का पार्ट है यहाँ से पढ़ना चाहिए। ये टोटल बायोलॉजी के ना मेन मेन टॉपिक का उठाया के दिया हुआ है, ये बहुत ही अच्छा है। एंड बहुत सारा क्वेश्चन यहाँ से ही आता है, तो इसको अगर यहाँ से पढ़ोगे तो बहुत ही बहुत ही अच्छा है। एंड जो भी पढ़ रहे हो एक रूटीन बना के पढ़िए। रूटीन बना के पढ़ने से ना एक स्ट्रैटेजी से प्रिपरेशन होता है, एक टाइम लिमिट रहता है। अगर रूटीन नहीं बनाओगे तो पूरा सब कुछ स्कैटर्ड हो जाएगा, कुछ राइट डायरेक्शन पे नहीं होगा। ऑलवेज रूटीन बना के पढ़िए। अगर आपका रूटीन नहीं है तो मेरा रूटीन वाला वीडियो देख लीजिए, ऊपर आई बटन में आपका लिंक आ रहा होगा, तो वैसे आप रूटीन बना लीजिए, तभी प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए। तो यही रहा आज का कुछ सजेशन। डिमोटिवेट मत होइए, डेडिकेशन के साथ प्रिपरेशन कीजिए, आप ज़रूर सक्सेसफुल होंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलता है किसी और वीडियो पे। Bye bye and take care.